नमस्कार, जय माता दी, सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Navratri day 3 के बारे में। Navratri day 3 जो आ रहा है वो आ रहा है इलेवेंथ अप्रैल 2024। आज के दिन जो होगा गुरुवार वाला दिन होगा। तो आज आपको पूजा करनी है माता चंद्रघंटा की। अगर आपके जीवन में बहुत ज़्यादा विघ्न आ रहे हैं, शादी होने में बहुत ज़्यादा आपको दिक्कतें आ रही है, कोई भी मनोकामना में आपको लगता है विघ्न आ रहे हैं, या मैरिड लाइफ में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स चल रही है, फैमिली लाइफ में बहुत ज़्यादा दिक्कत है, तो उपाय आपको ज़रूर से करना चाहिए। लेकिन इसके अलावा भी बाकी सभी कर सकते हैं। अगर आपने व्रत नहीं रखा है तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं। नहाने में आज के दिन आप चुटकी भर हल्दी का ज़रूर से इस्तेमाल करें। घर के सभी मेंबर्स ऐसा कर सकते हैं। नहाते हुए आप जय माता दी मन में बोलते चले जाएं। आज जो रंग होगा वो होगा पीला, और जो भोग आपको यहाँ पे आज करना है वो करना है दही का इस्तेमाल, या तो आप मिश्री के दाने का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आज के दिन आपको इस बात का ज़रूर से ध्यान रखना है कि आज आप घर में जो हल्दी वाला जो पानी होता है ना, उसको आप थोड़ा सा स्प्रे ज़रूर से कर लें। आप कोई भी स्प्रे की बॉटल में पानी लेंगे, चुटकी भर उसमें हल्दी डालेंगे और थोड़ा सा आप चाहें तो उसमें कपूर का पाउडर भी डाल दें। जय माता दी बोलते हुए हर कमरे में, हर कोने में आप इसको स्प्रे करते चले जाएं। अगर पति पत्नी में रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा तकलीफ आ रही है तो अपने बेड के आसपास भी इसको ज़रूर से आप स्प्रे कर लीजिएगा। किसी की शादी नहीं हो रही तो भी आप मनोकामना करते उनके कमरे में ज़रूर से इस पानी को स्प्रे कर लीजिएगा। आज के दिन आपको स्पेशल तरीके का दिया जलाना है। दिया आपको क्या करना है, आप थोड़ा सा आटा लेंगे और उसके अंदर थोड़ा सा डालेंगे आप बेसन, जिसको कि चने का आटा भी कहते हैं, चने की दाल का आटा, ठीक है। अब इसको आप नॉर्मल पानी से गूंद लेंगे। इसका नॉर्मल एक दिया आप तैयार कर लेंगे। इन द सेंस इसमें कोई भी अलग से आपको ऐसा चार मुखी दो मुखी ऐसा करने की जरूरत नहीं, नॉर्मल का मतलब ये है। दिया आपने तैयार किया, घी का आप इस्तेमाल करेंगे। रेगुलर बाती जो भी आप पूजा में इस्तेमाल करते हैं वही बाती का आप इस्तेमाल यहाँ पे करेंगे। घी अगर आपके पास नहीं है तो जो भी पूजा में आप तेल घी इस्तेमाल करते हैं वही आप यहाँ पे यूज करेंगे। इसमें चुटकी भर आप इसमें हल्दी डाल देंगे, ठीक है। और साथ ही साथ आप इसमें डालेंगे एक फूल वाली लौंग। फिर आपको लेने हैं यहाँ पे एक हरी इलायची, वो भी आप इसके अंदर डाल देंगे। इस दिए को आपको जलाना है मनोकामना करते हुए। आप अपने घर के पूजा स्थान पे कर सकते हैं या कहीं पे भी आप इसको जला सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे मंत्र चला के रखना है। मंत्र आपको हमारे चैनल पे ऑलरेडी कल सुबह मिल जाएगा, और इन केस आपको उस टाइम पे आप नहीं सुन पाते हो या देख पाते हो, आप जब भी दिया जलाएंगे तब उस मंत्र को आप चला सकते हैं। हमारे चैनल पे ऑलरेडी वो प्लेलिस्ट में भी है, डेज के अकॉर्डिंगली आपको वहाँ पे मिल जाएगा, या माता के नाम से भी आप देखेंगे तो भी आपको वहाँ पे मिल जाएगा।
ठीक है, अब चलाने के बाद आपको यहाँ पे करना क्या है, आपको ये महसूस करना है कि कौन से साइड की आपकी जो सांस है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, लेफ्ट या राइट। अगर आपका राइट साइड आपको लग रहा है कि सांस ऐसे फील हो रहा है कि बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, तो आपको लेफ्ट साइड का जो नॉस्ट्रल है वो आपको बंद करना है, राइट साइड से आपको सांस खींचनी है और आपकी जो भी मनोकामना है वो मनोकामना आपको बोल देना, बाद में सांस को छोड़ देना। मन में ही आपको 10 सेकंड में बोल देना। आपको लग रहा है कि सांस आप ज़्यादा देर होल्ड नहीं कर पा रहे तो सांस को छोड़िए, वापस से सांस को खींचिए, फिर से आप आगे कंटिन्यू करें या रिपीट करें और फिर से आप सांस को छोड़ दें। मान लो कि आपका लेफ्ट साइड आपको लग रहा है कि नॉस्ट्रल बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, तो राइट साइड को आप बंद करेंगे, लेफ्ट साइड से सांस को खींचेंगे, आप इच्छा को बोलेंगे और सांस छोड़ देंगे। ये दिया जलते हुए आपको ये कार्य करना है, ठीक है। आप ये कितनी बार भी कर सकते हैं, एक बार किया तो काफी है। और उसके बाद जब दिया बुझ के आपका हो जाएगा तो एज यूजुअल वही आप आटे का जो गोला है वो आप लेंगे और उसको आप लेके जाके आप गाय को खिला देंगे या इसको पेड़ के नीचे डाल देंगे या छोटी-छोटी गोलियां करके आप उसको मछलियों को खिला देंगे। अंदर की जो सामग्री आप चाहें तो उसको पौधे में डाल सकते हैं, किसी भी पेड़ के नीचे डाल के आ सकते हैं। आज के दिन आप एक और कार्य जरूर से कीजिएगा, अपने बच्चों के लिए भी आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर किसी की हेल्थ खराब रहती तो भी ये बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। थोड़ी सी आपको हल्दी लेनी है, उसको गिल्ला करना है, जय माता दी बोलते हुए आपकी नाभि के आसपास इसको थोड़ा सा लगा दीजिए। अगर आप इसमें मामूली सा इत्र मिला के भी लगाते हैं, चाहे फिर वो कोई भी इत्र हो, तो बहुत ही ज़्यादा सुपर्ब होगा। वैसे चंदन का इत्र बहुत ही ज़्यादा शुभ रहता है, नहीं होगा तो कोई भी इत्र भी आप ले सकते हैं, नहीं है तो गुलाब जल से ही आप इसको गिल्ला करके पेस्ट बना के नाभि के आसपास लगा दीजिएगा। घर के सभी मेंबर्स ऐसा कर सकते हैं। एक और चीज़ आप ज़रूर से आज कीजिएगा, बहुत ज़्यादा जीवन में रुकावट आ रही है ना, रिलेशनशिप में बहुत तकलीफ है, तो ज़रूर से करें। पैसे की दिक्कत भी इससे आपकी दूर होगी। आपको लेना है थोड़ा सा चावल, उसमें मामूली सा आप जो गुड़ होता है ना, थोड़ा सा उसमें हल्का सा आप कद्दूकस करके डाल दीजिएगा या गुड़ में ही चावल को पका लीजिए, मामूली सा थोड़ा सा ही आपको बनाना है और उसके अंदर आप दही को मिक्स कर दीजिए। अब आप ये पक्षियों को खाने के लिए दे दीजिए या इसको पेड़ के नीचे डाल के आ जाइए। अगर आप घर में भी इसको खाना चाहें तो आप इसको खा सकते हैं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। एज अ प्रसाद के तौर पे भी आप इसको खा सकते हैं। तो इस वीडियो को आज आप ज़रूर से शेयर कीजिएगा ताकि बाकी लोगों को भी इसकी जानकारी मिल पाए। तो हम मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक आप अपना पूरा ध्यान रखिएगा। नमस्कार, जय माता दी।